जय हिंद दोस्तों, मैं आपका भाई MOHNISH iBN AZAM आपका स्वागत करता हूं Agra Fort में। अगर आप Agra Fort जाने की प्लानिंग कर रहे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप ऑनलाइन जाके टिकट परचेज कर सकते हैं। पर अगर आप फिजिकली परचेज करना चाहते हैं तो आपको वहां जाके दो क्यूआर कोड को स्कैन करना होगा। ये क्यूआर कोड के ज़रिए आप वेबसाइट पे जाएंगे और वहाँ से चालीस रुपये का भुगतान करके टिकट लेंगे। और इससे पहले जो क्यूआर कोड नज़र आ रही थी उस पर आप विकास निधि के लिए दस रुपये टैक्स पे करेंगे। Agra Fort यूरोपियन स्टाइल में बनाया गया फोर्ट है और इस फोर्ट के सिर्फ 20 टू 25% एरिया को आप एक्सेस कर पाएंगे, बाकी को इंडियन आर्मी का कैंटोनमेंट बना दिया गया है। अब आपके सामने जो खाई आपको नज़र आएगी वो डिफेंस बैरियर है और ऐसी दो खाई है। ये जो खाई आपके सामने नज़र आ रही है इसमें एक्वेटिक एनिमल्स होते थे किले की हिफाजत के लिए, मिसाल के तौर पे मगरमच्छ, क्रोकोडाइल। और इसके बाद की खाई जो इस दीवार के एतराफ़ में है वहाँ पे जंगली जानवर जैसे कि भेड़िए, हाइना, टाइगर और लायन रहा करते थे। अब कुछ बातें मैं आपको इस फोर्ट के बारे में बता दूं कि ये फोर्ट को पहले Badalgarh फोर्ट के नाम से जाना जाता था। फिर जब मुग़ल एम्परर ने इस फोर्ट पे कब्ज़ा किया तो इसका निर्माण काम 1565 से 1573 तक अकबर के हाथों शुरू कराया गया। और जितनी भी लाल पत्थरों की इमारत आपको नज़र आ रही है वो मुग़ल शासक अकबर ने करवाई। Agra Fort में दाखिल होने के तीन गेट हैं। पहला अमर सिंह गेट, जिस गेट से हम दाखिल हुए। दूसरा दिल्ली गेट, वो इंडियन आर्मी के एक्सेस के लिए है। और तीसरा है वाटर गेट, जो कि बंद कर दिया गया है। अब हम आगरा किले में दाखिल हो रहे हैं। दाखिल होते साथ ही किले में आपको एक वार्म वेलकम किया जाता है, जिस वेलकम को आप महसूस नहीं कर सकते पर उन ज़माने में मुग़ल एम्परर महसूस करते थे। ये जो आपको एरिया दिखाई दे रहा है, इस एरिया में शाही स्वागत के लिए यहाँ पे महिलाएं खड़ी रहती थी, यहाँ पे सिपाही खड़े रहते थे और वो फूल बरसाते थे मुग़ल शासकों पे और उनके रॉयल परिवार के एंट्री के लिए। अब जैसे ही हम अंदर जाएंगे आप ध्यान से देख पाएंगे कि इंडो इस्लामिक कल्चर का किस तरह यहाँ पे वापर किया गया है। और अगर आप बहुत बारीकी से अगर देख पाएँ तो इस फोर्ट के चारों तरफ टाइल्स लगी है, जो टाइल्स खुसूसन तौर पे इराक से मंगाई गई थी और ये टाइल्स को फिट कराया गया था। उम्मीद करता हूँ मेरा कैमरा जस्टिस कर पा रहा होगा और आपको ये ब्लू और ग्रीन टाइल्स नज़र आ रहे होंगे। अब ये जो आपको रास्ते दिखाई दे रहे हैं, ये रास्ते में जो आपको ये लाइंस दिखाई दे रही हैं, ये लाइंस ग्रिप के लिए होती थी, क्योंकि जब ऊँट, हाथी, घोड़े चलते थे तो उन्हें ग्रिप मिल सके। और यहाँ पे एक बात का आप और ध्यान दें, ये आपको एक तरह का इंक्लाइन नज़र आ रहा होगा। इस इंक्लाइन की वजह ये है क्योंकि ये फोर्ट का लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस हुआ करता था। अब आप सोच रहे होंगे लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस कैसे, तो मैं आपको एक्सप्लेन करूं।
पहला Line of Defence वो खाई थी जिसमें पानी हुआ करता था और उसमें मगरमच्छ हुआ करते थे। दूसरा Line of Defence fort के दरवाज़ों पे खड़े तोपखां यानी कि कैनन बॉल्स चलाने वाले सिपाही हुआ करते थे। तीसरा Line of Defence होती थी फोर्ट के अंदर की खाई जहां पे जंगली जानवर हुआ करते थे। और फाइनल और लास्ट Line of Defence होता था ये इंक्लाइन और चढ़, क्योंकि जब यहाँ पे हमला करने वालों के हाथी, घोड़े और ऊँट चल के आते थे तो एक साउंड क्रिएट होता था, इको क्रिएट होता था, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। और दीवार के कोने से गरम तेल छोड़ दिया जाता था। गरम तेल छोड़ने के कारण दीवार को चिपक के दुश्मन सैनिक ना खड़े होते और सामने से, सामने की तरफ से एक बड़े सैंड बॉल और ग्रास बॉल छोड़े जाते थे, जिसके कारण दुश्मन सैनिक घायल हो जाते और दरवाज़ा लॉक हो जाता। अब मैं आपको इको सुनाता हूँ। दोस्तों अब मैं आपको लेके चलता हूँ Jahangir Palace की तरफ। Jahangir Palace को एक और नाम से जाना जाता है और वो नाम है Harka Bai Palace. अब आप सोच रहे होंगे ये हरकाबाई कौन है, पर आप सब हरकाबाई को जोधाबाई के नाम से जानते हैं। जोधाबाई का असली नाम हरकाबाई था। अब आपके स्क्रीन के सामने जो दरवाज़ा नज़र आ रहा है, इस दरवाज़े के पीछे भी एक और दरवाज़ा है, ताकि आने वाले लोगों को ये दिखाई नहीं दे कि अंदर क्या हो रहा है। इसी के लिए दो दरवाजे होते थे। Jahangir Palace इसी के लिए Jahangir Palace कहलाया जाता था क्योंकि Jahangir का असली नाम सलीम था और सलीम अकबर बादशाह के एक लौते मन्नत से पाए हुए बेटे का नाम है। और इनका नाम सलीम इसलिए रखा गया था क्योंकि बादशाह अकबर हज़रत सलीम चिश्ती की बारगाह में गए थे और औलाद की मन्नत की थी और उन्हें जब औलाद हो गई थी इसी के लिए उनके बेटे का नाम उस औलिया अल्लाह के नाम पे रखा गया था। अगर आप सलीम चिश्ती की दरगाह और फतेहपुर सिकरी का वीडियो देखना चाहते हैं तो आई बटन पे ज़रूर क्लिक। आपकी स्क्रीन के सामने ये तकरीबन पाँच फुट का जो पत्थर नज़र आ रहा है, ये पत्थर एक्चुअल में एक बाथ टब है और ये Jahangir यानी कि शेखू बाबा के लिए ये बाथ टब बनाया गया था। और लोकल गाइड्स की अगर हम माने तो हरका बाई यानी कि जोधा बाई के भाई ने ये बाथ टब तोहफे में दिया था। एक्सकवेशन के दौरान ये बाथ टब मिला गया और ये बाथ टब को अब डिस्प्ले के लिए यहाँ पे सामने रखा गया है। ये बाथ टब में Jahangir को बचपन में उनकी दाई नहलाती थी और जवानी में वो खुद इस बाथ टब का इस्तेमाल करते थे। ये बाथ टब एक पत्थर से, सिंगल स्टोन से बना है और ये जिस स्टोन से बना है उसे बलवा पत्थर कहा जाता है। अगर आप Jahangir Palace को गौर से देखेंगे तो उसमें आपको हिंदू आर्किटेक्चर का बहुत इन्फ्लुएंस नज़र आएगा, क्योंकि Jahangir की माताश्री जोधाबाई एक हिंदू थी और अंदर आपको इस पैलेस में जोधाबाई का मंदिर भी नज़र आएगा। अब जैसे जैसे हम अंदर जाएंगे, आप अगर गौर से देखेंगे तो इसमें इंडो इस्लामिक का रंग रूप सब आपको अच्छे से नज़र भी आएगा। आपके स्क्रीन के सामने ये जो आपको एरिया नज़र आ रहा है, इस एरिया में नकारा, नगाड़ा या ड्रम रूम आप इसे कह लें, यहाँ पे रखा जाया करता था और यहाँ पे साउंड क्रिएट किया जाया करता था ताकि हरम के अंदर के लोगों को मालूम पड़े कि बादशाह सलामत आ रहे हैं। जैसे ही हम पैलेस के अंदर दाखिल होते हैं, हमारी नज़र आर्चेस पे पड़ती है और ये जो आर्चेस हैं इसमें हिंदू कलाकृति कूट कूट के भरी गई है। और अब आपकी स्क्रीन के सामने आपको नज़र आएगा जोधाबाई का मंदिर। ये मंदिर में अलग अलग देवी देवताओं की मूर्तियाँ भी रखी गई थी। और अब मैं आपको लेके चलता हूँ किचन की तरफ। ये रसोई खाना है जहाँ से खाना बना करता था और ये रसोई खाने में जोधा अकबर की खास तवज्जो होती थी। और आपने कई सीरियल्स और फिल्म्स में देखा भी होगा कि जोधाबाई खाना बनाने में और खाने की निगरानी करने में खुद खास तवज्जो दिया करती थी। दोस्तों, अब हम आपको लेके चलते हैं आर्किटेक्चर का एक नायब नमूना दिखाने। समर पैलेस और विंटर पैलेस, इनके नामों में ही डेफिनेशन छुपा हुआ है। अब आपके स्क्रीन के सामने जो आपको नज़र आ रहा है ये है समर पैलेस। समर पैलेस इसके लिए ऐसे कहा जाता था क्योंकि यहाँ पे गर्मी के दिनों में आपको ठंडक महसूस होती थी और उसकी वजह थी हॉलो वॉल्स यानी कि खोखले दीवार, और इस दीवार के अंदर पानी सप्लाई कराया जाता था डेक यानी कि छत पे रखे हुए पानी के टाकियों से। और अगर आप लोकल गाइड्स की माने तो लोकल गाइड्स के अनुसार ये एक एसी रूम कहलाया जाता था, जहाँ पे एसी ना होने के बावजूद भी आपको एसी का मज़ा मिल सके। दोस्तों, आपकी स्क्रीन के सामने जो पालकी की शक्ल में आपको पैलेस नज़र आएगा ये Roshanara Palace है और Roshanara शाहजहाँ की छोटी बेटी साहिबा थी। मैं आपको ये भी बता दूं, Agra Fort में जितने लाल पत्थरों का काम हुआ है वो अकबर के कार्यकाल में अकबर ने करवाया, और जितने सफ़ेद पत्थर यानी कि वाइट मार्बल के काम हुए हैं वो शाहजहाँ ने अपने दौरे खिलाफत में बनवाया। अब आपके स्क्रीन के सामने मैं जो आपको दिखाऊंगा वो एंशिएंट आर्किटेक्चर की एक मिसाल है। आपके सामने एक विंडो नज़र आ रही होगी जो पैक है, पर एक्चुअल में ये विंडो पैक नहीं है, बल्कि ऑपोजिट साइड से अगर आप उसी विंडो को देखेंगे तो ये विंडो आर पार आपको देखने की कुव्वत देता है और ये वेंटिलेशन के लिए बहुत ही किफ़ायती साबित होता था। समर पैलेस में गर्मियों के दिनों में ठंडी हवा अंदर और गर्म हवा बाहर जाती थी।
है ना ये कमाल की बात। दोस्तों, अब आपकी स्क्रीन के सामने आपको जो जगह नज़र आ रही है उसे Khas Mahal कहा जाता है और ये शाहजहाँ ने अपनी दोनों बेटियां यानी कि जहानारा और Roshanara के लिए बनवाया था। इस महल में आपको इसके सामने एक पानी का फाउंटेन नज़र आएगा और उसके सामने आपको नज़र आएगा अंगूरी बाग, जहाँ पे अंगूरों की खेती हुआ करती थी। और बराबर इस फाउंटेन के नीचे फांसी खाना था, जहाँ पे कैदियों को फांसी दी जाती थी। अब यहाँ पे आपको ये गार्डन्स नज़र आ रहे होंगे। ये गार्डन्स अंग्रेज़ों के दौर में बनाए गए, पर पहले यहाँ पे अंगूर उगाए करते थे। इस Khas Mahal में सिर्फ महिलाओं को आने की इजाज़त हुआ करती थी। महिलाओं से मुराद शाही घराने की औरतें और उनकी कनीज़ें यानी कि उनकी लेडीज़ सर्वेंट। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, जब भी मुग़ल बादशाह या मुग़ल ख़ानदान के कोई जंग में जाया करते तो महिलाओं की हरम में हिफाजत के लिए ख्वाजा सरई नाम की एक बंदी हुआ करती थी। ना ये पुरुष हुआ करती थी ना ही ये महिला। आज की ज़ुबान में इन्हें किन्नर भी कहा जा सकता है, पर इनमें चार मर्दों से ज़्यादा ताकत हुआ करती थी, इसी के लिए इन्हें शाही घराने में रखा जाता था। जैसे ही हम Khas Mahal के अंदर दाखिल होंगे, आपको खास महलों की दीवारों पे, ख़ास तौर पे उसकी छतों पे आपको कलाकृतियाँ नज़र आएंगी। और लोकल्स की अगर हम माने तो इस पे सोने के पानी का काम कराया गया था। ऐसा भी कहा जाता है कि अंग्रेज़ों ने बदला लेने के लिए मुग़ल साम्राज्य से आग लगा दी थी और आग लगा के सोने को पिघला दिया और सोने को पिघला के निकाल लिया। अब हम आपको लेके चलते हैं वो जगह पे जहाँ पे शाहजहाँ ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हों को गुजारा और यहीं पे अपनी आखिरी सांसों को त्याग दिया। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, इसकी वजह केवल और केवल इतनी थी कि शाहजहाँ के सुपुत्र औरंगज़ेब आलमगीर ने यहाँ पे शाहजहाँ को हाउस अरेस्ट यानी कि कैद में रखा। और अगर हम लोकल गाइड्स की बात माने तो इनके अनुसार ये औरंगज़ेब आलमगीर ने इसके लिए किया कि शाहजहाँ के नियोजन में एक काला ताजमहल भी बनवाना था और वो काला ताजमहल बिल्कुल भी ताजमहल के ऑपोजिट में बनाना था। और इस काले ताजमहल को बनाने की जो लागत लगने वाली थी उससे मुग़ल साम्राज्य का ख़जाना खाली हो जाता, जिसके एवज में औरंगज़ेब आलमगीर ने अपने पिताजी को हाउस अरेस्ट कर लिया। पर अगर हम इतिहासकारों की माने तो इतिहासकारों की एक्सकेवेशन टीम ने जब ताजमहल के ऑपोजिट तरफ खुदाई की तो वहाँ पे कोई भी काले ताजमहल के या उससे जुड़े हुए अवशेष नहीं मिले। जहाँ पे शाहजहाँ को हाउस अरेस्ट किया गया था उस पैलेस का नाम है मुसम्मन बुर्ज, जिसे Shahburj भी कहा जाता है। यहाँ पे अब आप देख पा रहे होंगे कि इस पैलेस से ताजमहल का क्लियर व्यू मिलता था और उसकी वजह केवल और केवल इतनी थी कि शाहजहाँ चाहते थे कि वो अपने आखिरी लम्हों को ताजमहल को देखते हुए गुजारें। और इसी Shahburj में आपको एक छोटा सा फाउंटेन नज़र आएगा, जिस फाउंटेन के पानी से शाहजहाँ वज़ू करा करते थे। और इसी Shahburj के एतराफ़ में एक मस्जिद भी आपको दिखाते हैं हम। ये मस्जिद का तामीरी काम शाहजहाँ के वक्त दौर में हुआ और ये मस्जिद ख़ास तौर पे शाहजहाँ के लिए आखिरी वक्त में इबादत की जगह बनी। इस मस्जिद को Meena मस्जिद कहा जाता है। ये Shahburj के बिल्कुल एतराफ़ में है। यहाँ पे शाहजहाँ अपने आखिरी लम्हों में नमाज अदा करा करते थे जब वो हाउस अरेस्ट थे। और जब शाहजहाँ का इंतकाल हो गया तो उनकी बड़ी साहबजादी जहानारा बेगम ने उन्हें वहाँ से लेके ताजमहल में लेके गई और वहाँ जाके ताजमहल में उनकी तदफीन यानी कि उन्हें दफना दिया गया। अब आपके स्क्रीन के सामने ये जो एरिया, ये कॉम्प्लेक्स आपको नज़र आ रहा है, ये कॉम्प्लेक्स से जुड़े हुए कई किस्से और काफ़ी सारी बातें हैं जो मैं आपको वन बाय वन बताऊंगा। अब आपके स्क्रीन के सामने आपको ये जो गार्डन नज़र आ रहा है, ये गार्डन एक्चुअल में एक फ़िश पॉन्ड हुआ करता था और इस पॉन्ड में मच्छियों का शिकार करके किचन में उसे पकाया जाता था। अब इससे जुड़ी हुई कुछ इंटरेस्टिंग सी कहानी है जो मैं आपको आगे बताऊंगा, पर उससे पहले मैं आपको ये दिखा दूं कि ये है दीवाने खास। अब ये जो दीवाने खास है, यहाँ पे मुग़ल एम्परर के मिनिस्टर बैठते थे, चाहे वो Jahangir के हो, चाहे वो शाहजहाँ के हो या अकबर के हो। इनके दौर में यहाँ पे इनके मिनिस्टर्स बैठते थे। और लोकल्स की अगर बात मानी जाए तो यहाँ से हिंदुस्तान की तकदीर लिखी जाती थी। अब आपके स्क्रीन के सामने आपको जो रोड नज़र आ रहा है, वहाँ पहले रोड नहीं हुआ करता था, क्योंकि यहाँ पे दीवार आपको फोर्ट की छोटी नज़र आ रही होगी। वो इसलिए क्योंकि इस तरफ की Agra Fort की हिफाजत यमुना नदी करा करती थी, पर अब यहाँ पे यमुना नदी का बहाव कम हो चुका है, इसी के लिए यहाँ पे रोड्स बना दिए गए हैं। अब मैं आपको जो दिखाने वाला हूँ उसे कहा जाता है ब्लैक काला पत्थर का तख्त, और इस तख्त पे मुग़ल एम्परर बैठा करते थे। यहाँ पे अकबर भी बैठे हैं, Jahangir भी बैठे हैं और शाहजहाँ भी बैठे हैं। और जस्ट इसके ऑपोजिट में एक और तख्त लगा हुआ है, वो सफ़ेद पत्थर का तख्त है और वहाँ पे मुग़ल शासक के मिनिस्टर्स बैठा करते थे। अब अगर आप ध्यान से देख पाएँ तो जो Jahangir का तख्त है काला पत्थर का, उसमें दरार पड़ी हुई है और उसकी वजह थी अंग्रेज़ों की गोलाबारी, जिसके कारण वो काला पत्थर का तख्त डैमेज हो गया। अब आपके स्क्रीन के सामने जो आपको नज़र आ रहा है वो है शाही हमाम। यहाँ पे Royal Bloods स्नान या गुस्ल करा करते थे और अगर खुले में कभी मिनिस्टर्स की मीटिंग होती थी तो यहाँ पे शामियाना बांधा जाता था और शामियाना के छाव तले मिनिस्टर्स और बादशाह बैठ के हिंदुस्तान की तकदीर तय करते थे। अब वीडियो के इस सेक्शन की शुरुआत में मैंने आपसे एक इंटरेस्टिंग कहानी के बारे में कहा था। तो ये कहानी कुछ इस तरह है कि ये मछलियों के तालाब हुआ करती थी और उन दिनों आज के जैसे हमारे पास वीडियो गेम्स और फ़ोन में मोबाइल में गेम्स हैं, उन ज़माने में गेम्स नहीं हुआ करते थे। तो शाहजहाँ और उनकी दोनों बेटियां ये गेम्स खेला करती थी। उस तरफ शाहजहाँ बैठते थे और इस तरफ शाहजहाँ की दोनों बेटियां जहानारा और Roshanara बैठा करती थी और वो देख के फौरी तौर पे कहती थी कि काली मच्छी, लाल मच्छी और हरी मच्छी। और शाहजहाँ फिर ढूंढ के बताते थे कि कौन सी मच्छी कहाँ पे है। और जब यहाँ पे मिनिस्टर्स की मीटिंग्स नहीं होती थी Jahangir के तख्त के एतराफ़ में, तब यहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ हरम की महिलाओं को आने की इजाज़त थी। और ये है नगीना मस्जिद, जहाँ पे हरम की महिलाएं को नमाज़ पढ़ने की इजाज़त है। आप इस मस्जिद में कभी भी दाखिल हों तो अपने शूज़ को उतारें आउट ऑफ रिस्पेक्ट, अदब। और ये मस्जिद पूरे वाइट मार्बल से बनी हुई है। ये मस्जिद अभी ऑपरेशनल नहीं है, यानी कि यहाँ पे अभी नमाज़ें अदा नहीं होती हैं, पर आप अगर यहाँ जाएं और नमाज़ अदा करना चाहें तो आप यहाँ पे नमाज़ अदा कर सकते हैं। आपके स्क्रीन के सामने आपको एक और फाउंटेन नज़र आ रहा होगा। इस फाउंटेन से महिलाएं वज़ू करती थी और ये जो ऊपर आपको एक रेल दिखाई दे रही है, ये जाके कनेक्ट होती है छत के ऊपर बने हुए वाटर टैंक से, जहाँ से पानी आता था। यहाँ पे महिलाएं नमाज़ पढ़ती थी और यहाँ पे बताने वाले ये भी बताते हैं कि यहाँ पे महिलाओं की जमात भी होती थी। और एक और सबूत इस बात का कि यह महिलाओं की मस्जिद है, क्योंकि यहाँ पे मिंबर नहीं है। मिंबर का वहाँ पर जुम्मा की नमाज़ में खुतबा देने के लिए किया जाता है। और अगर आप ध्यान से देखें तो ये सफ़ेद पत्थर की जो मस्जिद है, इसके ऊपर तीन छोटे-छोटे गुंबद लगाए हुए हैं। ऐसी ही एक मस्जिद आपको दिल्ली के बख्तियार काकी दरगाह के एतराफ़ में भी नज़र आएगी। अब हम चलते हैं दीवाने आम में।
दीवान आम वो जगह है जहाँ पे हिंदुस्तान का कोई भी व्यक्ति अपने वज़ीर आज़म से, मुग़ल बादशाह से मिल पाएगा और यहाँ पे आके वो अपनी परेशानी, अपने प्रॉब्लम्स को रख पाएगा। ये दीवान आम की वही जगह है जहाँ पे महाराष्ट्र के छत्रपति शिवाजी महाराज और छत्रपति संभाजी महाराज आए थे, जहाँ पे औरंगज़ेब ने हुक्म दिया कि वो छत्रपति शिवाजी महाराज और छत्रपति संभाजी महाराज को हाउस अरेस्ट में रखे। ये जो आपके सामने तख्त नज़र आ रहा है, यहाँ पे मिनिस्टर्स बैठा करते थे और यहाँ पे ऊपर मुग़ल एम्परर यानी कि मुग़ल बादशाह बैठा करते थे। और इसी के साइड में आपको दो विंडोज़ नज़र आएंगे, वो विंडोज़ में मुग़ल सल्तनत की रानियाँ या फिर बेगम बैठा करती थी। दोस्तों, अब मैं आपको लेके चलता हूँ फोर्ट के वो हिस्से में जो इंडियन आर्मी के कब्ज़े में है और यहाँ पे सिविलियंस को जाने की इजाज़त नहीं है। अब आपकी स्क्रीन के सामने जो आपको मस्जिद के गुंबद नज़र आ रहे हैं, वो मस्जिद के गुंबद हैं मोती मस्जिद के, और ये मस्जिद इंडियन आर्मी के कब्ज़े वाले इलाके में आती है। सूत्रों की माने तो यहाँ पे कई मुस्लिम्स इंडियन आर्मी के जवान नमाज अदा करते हैं और इसी एरिया में वो जगह है जहाँ पे छत्रपति शिवाजी महाराज और छत्रपति संभाजी महाराज को हाउस अरेस्ट में रखा गया था। ये जो कैनन आपकी स्क्रीन के सामने नज़र आ रही है तोप, ये तोप अंग्रेज़ों के ज़माने की तोप है और यहीं पे आपको ब्रिटिश साम्राज्य के वेस्ट जोन के गवर्नर की कब्र नज़र आएगी। इनका नाम है जॉन रसल कॉल्विन। अठारह सौ सत्तावन के करीब इनकी मौत हो गई और यहीं पे फिर इनकी तदफीन यानी कि इन्हें दफना दिया गया। अब मैं आपको लेके चलता हूँ दीवाने आम के उस कुएं पे जहाँ पे राजा, प्रजा और हर कोई वहाँ से पानी पीता था। ये कुआं एक स्टेपवेल है जहाँ से आने वाले जितने विजिटर्स होते थे वो यहाँ से पानी निकाल के पानी पीते थे, पर अब यहाँ पे पानी नहीं है और ये पूरी तरह सूख चुका है। इसके ऊपर ये जाली सेफ्टी के रीज़न के लिए लगाई गई है और यहाँ पे अगर आप गौर से अंदर देखें तो आपको नज़र आएगा कि कुआं पूरी तरह सूख चुका है। दोस्तों, इस वीडियो को अंत करने से पहले मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि इस वीडियो में मैंने गाइड का सहारा नहीं लिया, बल्कि साइन बोर्ड्स को पढ़ते हुए जानकारी इकट्ठा की, उसे क्रॉस वेरीफाई किया और फिर आपके सामने उसे पेश किया। आप भी ऐसा कर सकते हैं, पर अगर आप गाइड लेना चाहते हैं तो लोकल गाइड Agra Fort में आपको 100 से 300 रुपीज़ के बीच में मिलेगा। डिपेंड करता है आप किस तरह बार्गेन करते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, Agra Fort के बाहर जो रिक्शा वाले होते हैं उनसे आप अच्छे से नेगोशिएट करें। और वहाँ पे शेयरिंग रिक्शा भी होती है जो आपको ताजमहल लेके जाने के लिए दस रुपये लेती है। तो स्मार्ट बने, सतर्क बने। आप हमारे वीडियो को देखते रहें, फीडबैक को कमेंट बॉक्स में शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय महाराष्ट्र।